अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपसे शेर कर रही हूं मलाई मावा फालूदा मिक्स की रेसिपी जो के बहुती इजी और बहुती आसानी से बनके तैयार होती है मलाई मावा फालुदा मिक्स बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में एक लिटर दूद को अच्छी तरह बॉल होने के लिए रख देंगी जैसे ही दूद में उबाल आने लगे अब हम इसमें मलाई मावा फालुदा मिक्स का पैकिट डाल देंगे स्क्रीन पे उसकी फोटो नजर आ रही है आप इसमें अपनी फ्लेवर के कोई भी फालुदा मिक्स यूज़ कर सकते रोस फालुदा रबड़ी फालुदा और भी बहुत सारे फालुदे के फ्लेवर आते हैं आप अपनी पसंद से डाल सकते है 20-25 मिनट अच्छी तरह पकाते रहेंगे जब 20-25 मिनट हो जाए गैस की फ्लेम को बन करेंगे और इसे ठंडा होने उस देर के लिए छोड़ देंगी देर के लिए उसे रूम टेंपरेचर पे ठंडा कर लेंगे बाद में आप फ्रीज में भी रखके उसे ठंडा कर सकते हैं अगर आप रीज में रखना नहीं चाहते तो इसमें बरफ भी एट कर सकते हैं जब अच्छी तरह ठंडा हो जाए अब हम इसे एक ग्लास में सर्फ करेंगी एक ग्लास में सबसे पहले हमने जो फालुदा मिक्स रेडी किये है उसे दाल देंगे बारिक कट करके इसमें मलाई कुलफी दालेंगे इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे अप्लोडेड है अगर आप देखना चाहते है तो जाके देख सकते है या आप इसकी जगा मैंगवा एसक्रीम या वैनिला एसक्रीम भी दाल सकते है उसके बाद ऊपर से रूफ अबज़ा दाले इंस्ट्राग्राम आइडी की लिंग मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है अपना खयाल रखे और मुझे अपनी दुआव में याद रखे अल्ला हाफिज